Hello everyone, welcome back to another video. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं इन्वेस्टर के साथ। यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा कट गया है, यहाँ पे अवॉइड कीजिएगा। Mutual fund consolidated account statement है फाइनेंशियल ईयर 2023 का, तो 2000 अप्रैल 2023 से। यहाँ पे देखिए इन्वेस्टर का नेम आप यहाँ पे देख सकते हो, डेट आप देख सकते हो, ट्रांजेक्शन यहाँ पे अमाउंट, एनएवी और प्राइस के डिटेल्स दिए गए हैं। चलिए देख लेते हैं। SBI mutual fund में इन्होंने निवेश किया हुआ है। SBI long term equity fund इन्होंने Regular Plan ग्रोथ यानी कि sbi के टर्म से किया हुआ है। फोलियो नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो, नॉमिनी डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हो, mobile number, mode of holding, ठीक है, I S I N number, email I D जो भी वगैरह डिटेल्स हैं। यहाँ पे केवाईसी देखिए, इन्वेस्टर का केवाईसी ओके है, यूसीसी नंबर वगैरह दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे opening balance, purchase systematic investment plan eighty C of IT act 1961, normal instalment 49 C stamp duty, यहाँ पे 999 का ये दिया हुआ है, 237 का एनएवी अभी दिखा रहा है, प्राइस जो है 237.8232 हो रहा है और यहाँ पे जो टोटल 291.718 यहाँ पे शो कर रहा है। अब बात करते हैं summary of the transaction details की। तो स्कीम नेम आप यहाँ पे देखिए तो SBI long term fund equity regular growth plan, folio number दिया हुआ है, क्लोजिंग यूनिट्स देख सकते हो 291.71 है, एनएवी 242.92 है, क्लोज्ड वैल्यू जो है यहाँ पे देख सकते हो ये दिया हुआ है 50,000 और यहाँ पे वैल्यूएशन जो अभी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है सत्तर हज़ार रुपये। जी हाँ, बहुत बड़ा अमाउंट है, seventy thousand eight sixty six point six two का अमाउंट यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी दिया हुआ है। बाकी कस्टमर के loan structures and customer details वगैरह यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये रहा म्यूचुअल फंड का consolidated statement. I hope आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक कीजिए, Share कीजिए, Subscribe कीजिए ताकि ऐसे स्टेटमेंट्स आपको मिलते रहे। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।